Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि हम load balancing कैसे करते हैं। यहाँ पे आपको मैं दिखा दूं कि पहले हमारे पास फायरवॉल जब था, पुराने फायरवॉल में वर्जन 17 में हम load balancing बहुत आराम से कर लेते थे, कभी किसी को प्रॉब्लम नहीं होती थी आ, कैसे कॉन्फ़िगरेशन करना था। तो कुछ यहाँ पे स्टेप्स है जो Sophos ने ऑलरेडी प्रोवाइड किए। लास्ट वाले वर्जन में आप देखिए, याद हो आपको कि नेट अनराउटिंग, यहाँ पे मास्क और जो प्राइमरी gateway, सेकेंडरी gateway, जो भी gateway सेट करना होता था हम लास्ट में हम कर सकते थे। बट अभी Version 18 में ये सारे ऑप्शंस नहीं है, तो इसको कैसे करना मैं आपको यहाँ पे आके बताता हूँ। Version 18 में आपको कैसे करना। अब जैसे मैंने यहाँ पे रूल बनाया, कोई भी एक रूल बना रहा हूँ। अब देखिए कि मैंने कि एक मैंने सर्वर अलाउ रूल बनाया है, लेकिन अब ये सर्वर अलाउ रूल मैंने यहाँ पे कंप्लीट बनाया, बट यहाँ पे कहीं भी हमको load balancing का ऑप्शन नहीं दिख रहा है कि failover का कौन से gateway से हमारी traffic इन आउट होनी चाहिए। तो इसके लिए सिंपल गाइस कुछ नहीं करना पड़ता, थोड़ा भी पैनिक नहीं होना है आपको। अब इसमें करना क्या है कि आपको राउटिंग में आना है। राउटिंग में आने के बाद एच डी वैन में जाना है आपको। एच डी वैन में जाएंगे तो हमको अभी मेरे इसमें क्रिएट, अभी मेरा नया फायरवॉल नहीं क्रिएट किया है, आपकी इसमें ना सब डिस्प्ले आएगा। तो इसमें कैसे हम क्रिएट करते हैं हम वो बताएंगे आपको। ऐड पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे हमने मान लीजिए हमने सर्वर अलाउ लाइन पूरे नेटवर्क को हम failover कर देते हैं, नेटवर्क अलाउ। अब यहाँ पे हमने नेटवर्क अलाउ रख दिया है। अब यहां से हम नेटवर्क जोन सेलेक्ट कर लेंगे, नेटवर्क नेटवर्क जोन हम सेलेक्ट करेंगे, it means हम यहाँ पे नेटवर्क सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे लाइन नेटवर्क रख देते हैं। और यहाँ पे हमारे लाइन नेटवर्क का आईपी है ये, क्योंकि हमारा 16 है। जब आप लाइन नेटवर्क कोई बोलता है तो आपको one seven two sixteen sixteen dot zero last में जीरो आएगा और इसको आपको कर देना सेव। सॉरी गाइस, ये ऑलरेडी एग्जिस्टेड है तो हम यहाँ पे 1 कर देते हैं और इसको सेव करते हैं। तो अब हमने कुछ नहीं किया, यहाँ पे अलाउ नेटवर्क रख दिया है और लाइन नेटवर्क रख दिया। अब यहाँ पे आपको कोई एप्लीकेशन नहीं, यहाँ पे कहीं कोई चेंजेस नहीं करना, डायरेक्ट नीचे आना। अब यहाँ से आपके पूछेगा routing, primary gateway and backup gateway. अब यहाँ पे आप, यहाँ पे आप हमने जियो एयरटेल रख दिया है और यहाँ पे हमने जियो रख दिया है और इसको कर दिया हमने सेव। अब हमारा ये बन गया लोड बैलेंस, पूरा नेटवर्क हो गया। अब पर्टिकुलर आप किसी रूल को करना चाहेंगे तो आप जब अपने फायरवॉल में देखेंगे तो आपको यहाँ पे सारे रूल्स दिखेंगे। जो रूल आप यहाँ पे तीन रूल डिस्प्ले हो रहे हैं ना, यही रूल आपको वहां पे डिस्प्ले होंगे आपके फायरवॉल में, जिनके इसमें ऑप्शन नहीं दे रहा होगा। मेरा अभी नया है क्योंकि मैंने अभी कुछ क्रिएट नहीं किया हुआ है। तो अभी मैं एक चीज और आपको यहाँ पे समझाना चाहूंगा, एक और ऑप्शन। जैसे आप, अब जैसे मैंने ये नेटवर्क में अलाउ रखा है, अब आप चाहते हैं कि इसको जाके कि भाई अभी मेरा जियो डाउन, जियो को प्राइमरी करें, तो आप यहाँ जियो सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे एयरटेल सेलेक्ट कर लीजिए और डेडिकेटेड बंद सेव एंड अप्लाई कर दीजिए। अब हमारा एयरटेल बैकअप में चला गया, जियो प्राइमरी में आ गया। फिर आप चाहते हैं इसमें चेंजेस करना, इनकेस चाहते हैं तो आप इसमें यहाँ पे लोड बैलेंस रख सकते हैं, यहाँ पे ओवरराइड gateway मॉनिटर डिसीजन। अब जो है हमारा यहाँ तो यहाँ पे आप नन कर दीजिए, अब सीधा हमारा जियो ही चलेगा, दूसरा नहीं चलेगा बैकअप नन gateway में। ऐसा कर सकते हैं या लोड बैलेंस कर सकते हैं, फिर उसके बाद जियो सेलेक्ट कर दिया, जियो ही चलेगा, फिर उसके बाद डाउन होगा तो यहाँ पे जाएगा। एज मतलब जैसा आपको रिक्वायरमेंट है आप वहां पे इस तरह से पॉलिसी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि आपको जियो चलाना है, एयरटेल चलाना है, मतलब जो भी आपके पास दो आईएसपी है तो किस कौन से रूल के लिए प्राइमरी gateway रखना है, कौन से सेकेंडरी रखना है, ये आपके रिक्वायरमेंट्स के हैं। तो इसको इस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। जिन लोगों को फायरवॉल रूल जब बनाते हैं और जिनको यहाँ पे ऑप्शन नहीं डिस्प्ले होता है, लाइक जब हम यहाँ पे load balancing करते हैं तो यहाँ पे ऑप्शंस आते हैं कि प्राइमरी gateway, सेकेंडरी gateway, उन जैसे आप फायरवॉल में आप अपने फायरवॉल में जाके लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पे डिस्प्ले होगा, राउटिंग में 100% डिस्प्ले होगा, एच डी वैन में आपको आना है और आप एज एज पर योर रिक्वायरमेंट आप वहां पे चेंजेस करके आप अपने पॉलिसी को आ, कौन से gateway पे, प्राइमरी gateway पे ले जाना आप ले जा सकते हैं। तो बस इस वीडियो मेरा यही बताना था, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट आया था कि हम वर्जन 18 में प्राइमरी gateway मतलब आईएसपी चेंज नहीं कर पा रहे, तो उनके लिए मैंने खास करके एक वीडियो बना के लाया है। मेरे डेमो फायरवॉल मैं अर्जेंट बेसिस में करके आप लोग को अपलोड कर रहा हूँ। सो मेरे इस वीडियो को आप लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।